हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि गांव में मिट्टी का जो चूल्हा होता है वो कैसे डाला जाता है। तो आज वीडियो के लास्ट तक बने रहना। अगर आप चूल्हा बनाना चाहते हैं, आपको नहीं आता है, तो मैं आज आपको दिखाती हूँ कि कैसे चूल्हा बनाते हैं। यहाँ पर मेरी ताई जी और मम्मी जी बना रही हैं चूल्हा, और काफ़ी उठाऊ चूल्हा होता है, काफ़ी अच्छा बनता है। ये एक बार आप ज़रूर ट्राई करना। तो चूल्हा बनाने के लिए सबसे पहले जाती है काली मिट्टी, और ये अगर जोड़ वगैरह होता है तो वो उस मिट्टी को सबसे अच्छा माना जाता है। मैं तो मम्मी जी है वो तो जोड़ से ही लेकर आई थी, लेकिन आजकल जो जोड़ में पानी नहीं होता तो सूखी मिट्टी आती है। पहले क्या होता था, पानी भरा हुआ होता था और उससे गिल्ली मिट्टी लेकर आते थे, उसको भिगोने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। लेकिन अब ये सूखा हुआ जोड़ था और पहले एक कट्टे में डाल कर लेकर आई थी। ये बहुत सारी मिट्टी हमारे दूर पड़ती है, बिल्कुल नज़दीक से नहीं पड़ती है। तो इसको लेकर आए थे और उसके बाद रात भर भिगो कर रख देते हैं इस मिट्टी को, जिसकी वजह से ये मिट्टी बिल्कुल सॉफ्ट हो जाती है। उसके बाद इसको अच्छे से जैसे चून पर लोच लगाते हैं उस तरह से इसको सॉफ्ट किया जाता है। और इस तरह से सबसे पहले देख सकते हैं आप, इस चूल्हे को इस तरह से नीचे का भाग बनाया जा रहा है और इसके ऊपर अब ऊपर चूल्हा बनेगा, क्योंकि उठाऊ चूल्हा बन रहा है। अगर आपको फिक्स बनाना है, किचन में बनाना है, कहीं बाहर बनाना है, जैसे परमानेंट चूल्हा होता है वो ऐसे ही बन जाता है एक साथ ही। लेकिन ये उठाऊ है तो हम कहीं भी रख कर इस खाना बना सकते हैं, छत पर रखना चाहते हैं या टाइल वगैरह पर बैठकर चूल्हे वगैरह, क्योंकि शहर वगैरह में होता है ना तो कहीं पर भी रख कर खाना बनाना होता है। तो वो वाला भारी चूल्हा और उठाऊ चूल्हा बना रहे हैं। आप देख सकते हैं मिट्टी है, एक परात होती है उसमें रख रखी है और उससे ताई जी ने एक अच्छा सा मतलब रेक्टेंगल आकार का सा बना लिया है एक, इसके ऊपर चूल्हा बनाएगी। इसको अभी दो तीन दिन के लिए सूखने के लिए छोड़ देंगे। और जो मिट्टी में होता है, काली मिट्टी के अंदर जो पशुओं का भूसी होता है ना, जैसे तूड़ा बोलते हैं, तूड़ी बोलते हैं, वो मिलाया जाता है ताकि ये अच्छा सा मजबूत बन जाए। अगर आप बिल्कुल मिट्टी का बनाएंगे तो वो टूटने का डर रहता है। तो इस तरह से देख सकते हैं, इस तरह से मिट्टी के छोटे-छोटे गोले से बना लिए जाते हैं। मम्मी आप देख सकते हैं ऐसे बना रही हैं। तो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ इसीलिए कि आप इंजॉय कर सकते हैं villagelife में कैसे चूल्हे बनते हैं। और साइड में एक आपको चूल्हा दिखाई दे रहा है, वो है फिक्स चूल्हा, जहाँ पर काफ़ी हैवी है और वो मतलब परमानेंट है, वहीं पर रहता है पानी वगैरह गर्म करने के लिए। लेकिन मम्मी इस उठाऊ चूल्हे को इसलिए बनवा रही है खाना बनाने के लिए, क्योंकि अब हमारे किचन में है, मम्मी के किचन में, लेकिन वो फिक्स है। तो कह रही थी कि उठाओ कि सर्दी में धूप निकले तो बाहर बना ले या गर्मी में बाहर बना ले, क्योंकि अंदर ज़्यादा गर्मी लगती है तो बाहर बना लेंगे, इसलिए उठाओ बना रही है और काफ़ी हैवी बना रही है। मैं तो एक बार बोल रही थी कि परात के अंदर ही बनाते हैं ना, आपने देखे होंगे कि कई कईयों के परात के अंदर ही चूल्हे बने हुए होते हैं, लेकिन वो इसलिए नहीं बनाया क्योंकि ताई कह रही थी कि वो जल्दी टूट जाता है, उसमें ज़्यादा ईंधन लगाने से चूल्हे में क्रैक आ जाती हैं। तो ये उठाऊ चूल्हा है और इससे परात वगैरह का कोई ख़तरा भी नहीं रहेगा, परात ख़राब हो जाएगी, ये है वो है। तो सबसे पहले एक ट्रायंगल आकार का, रेक्टेंगल आकार का एक बना लेंगे और उसको सूखने के लिए छोड़ देंगे।
उसके बाद आगे क्या प्रोसेस स्टार्ट होगा तो ये आगे देखते हैं कि क्या बनता है। ये चूल्हा कम से कम दो दिन सुखाया था मम्मी ने, उसके बाद आगे बनाएंगे। पूरे दो दिन हो गए थे और आप देख सकते हैं फिर इस तरह से इस चूल्हे के ऊपर बाटी बोलते हैं, बाटी लगाते हैं। जैसे हम उपले थापते हैं तो गोबर को पाथते हैं ना, उसी तरह से इस मिट्टी को पाथा जाता है पशुओं के भूसे में। आप देख सकते हैं इस दर मम्मी जो कर रही है उस तरह से छोटे छोटे इस तरह से गोसों की तरह से वो करेंगे और उसके बाद एक चूल्हे के ऊपर एक चूल्हे की डिज़ाइन बना देते हैं। आप देख सकते हैं एक सुंदर सा चूल्हा बनकर रेडी हो जाएगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। इसी तरह की और अच्छी अच्छी वीडियो आपको हमारे इस चैनल पर देखने को मिलेगी। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहना और आपको दिखाती हूँ कि चूल्हे की एक वो क्या बोलते हैं मुझे, एक तरह से मिट्टी को लेकर बिल्कुल साफ तरीके से बना दिया है। अभी एक और इसी तरह से एक और ऊपर से मुंडेर बोल सकते हैं, मुंडेर लगा देंगे ताकि चूल्हा थोड़ा ऊंचा हो जाए और फिर इसके ऊपर तवा रखा जाएगा कि फिक्स होता है या नहीं। फिर अदरवाइज़ इसको थोड़ा और मोटा किया जाएगा क्योंकि इस पर तवा अच्छे से आ जाना चाहिए। उसी से अकॉर्डिंग देखा जाता है कि इसका कितना बड़ा मुंह करना है, कितना छोटा करना है। और ये स्पेशली रोटी बनाने के लिए बनाया जा रहा है तो ज़्यादा वो कुछ नहीं किया जा रहा। साइड में तवा बनाने के लिए ताई जी ने इसमें जगह भी छोड़ दी है एक मुंडेर सी लगाकर, और काफ़ी अच्छा बना था ये देखने में। मुझे तो बार बार मैं मम्मी के कह रही थी कि बहुत ही अच्छा लग रहा है आपका ये चूल्हा। तो दोस्तों इसी तरह की विलेज की वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताना और किस टॉपिक के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं ये भी ज़रूर बता देना और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना क्योंकि आपका एक लाइक हमें काफ़ी मोटिवेशन देता है। <laughs> दोनों देवरानी जिठानी बातें करते हुए चूल्हा बना रही हैं क्योंकि औरतों की आदत होती है कहीं ना कहीं की बातें ही करती हैं, कुछ भी काम करे औरतें चुप होकर तो <laughs> काम कर ही नहीं सकती। तो यहाँ पर मेरा बेटा वीडियो बना रहा था क्योंकि मैं उस टाइम पर घर का काम कर रही थी। अभी आप देख सकते हैं कि मिट्टी को इस तरह से लंबे से आकार को दिया जाएगा और इसके ऊपर लगाया जाएगा। थोड़ा थोड़ा इसके ऊपर पानी लगा रही है, आप देख सकते हैं। बहुत ही अच्छे से हारी चूल्हे घालती हैं, हमारी ताई जी के पास ही डलवाती हैं मम्मी हमेशा ही। और आप भी देखकर डाल सकते हैं, अब तो मैं खुद डाल सकती हूँ इस तरह के चूल्हे। देखो कोई भी चीज़ कठिन नहीं होती, देखकर हम सब कुछ कर सकते हैं। अभी देख सकते हैं इस तरह से इसको अच्छे से शेप दे दी जाएगी और अच्छे से मिट्टी को बिल्कुल सॉफ्ट कर दिया जाता है पीछे से उभार उभारते हुए इसको, और उसके बाद फिर और लगाएगी मम्मी ने जो बना रखा है उसको लंबा करते हुए चूल्हे को एक शेप दे देगी। उसको उसके बाद ये दो से तीन दिन के लिए इसको छोड़ देंगे। उसके बाद इसको लाल मिट्टी होती है ना, उसका लेप लगाया जाएगा, लेप किया जाएगा, जिसके थोड़े दिन बाद ये फिर खाना बनाने के लिए रेडी हो जाएगा।
तो धीरे धीरे बनाया जाता है, आप देख सकते हैं, इंजॉय करें कैसे बना रही है, आप देख सकते हैं कितना बारीकी से बनाया जाता है ताकि बीच में कोई क्रैक वगैरह ना रह जाए, क्योंकि क्रैक रह जाती है तो चूल्हा फटने का डर रहता है, क्योंकि इसमें बहुत सारी आग हो जाती है। बाद में जब रोटी वगैरह बनाते हैं, सब्जी वगैरह बनाते हैं तो ताई बिल्कुल हल्के हाथों से इसको बिल्कुल सही कर रही है, एक भी दरार नहीं छोड़नी, बिल्कुल सॉफ्ट कर देगी इसको। अब इसको इस तरह से आप देख सकते हैं सरका रही है और दूसरी तरफ का बनाएगी। अब अब मम्मी ने इसको और मिट्टी दे दी है, अब और मिट्टी को ताई देख साइड में लगा देगी और इस तरह से हमारा चूल्हा बनकर रेडी हो जाता है। तो इस तरह से ताई मिट्टी को अच्छे से पानी लगा लगा कर स्मूथ कर रही है और चूल्हा के बनाने की तैयारी में पूरी तरह से चूल्हा रेडी हो जाएगा। दो से तीन दिन में अच्छे से सूख भी जाएगा। और एक क्लिप मेरी कट गई थी तो मैं सीधा दिखाऊंगी कि फिर चूल्हा कैसा बनकर रेडी हुआ। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहना, देखते हैं कैसा बनता है चूल्हा। तो दोस्तों अब चूल्हा पूरा बनकर रेडी है, उसकी पिक्चर मैंने यहाँ पर लगा दी है क्योंकि सूखने के बाद मैं इसकी वीडियो बना रही हूँ। वो क्लिप कट गई थी कि पूरा कैसे बनाया, आप देख सकते हैं पूरा चूल्हा इस तरह से बनाया। कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताना, अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर देना, फिर से कह रही हूँ। So thank you for watching our video, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।
अरे वो मम्मी यार काम पूरी ना वीडियो बन रही जब थोड़ी सी बनाऊं फिर।